बहत्तर हूर सच या फ़ितूर। जन जन्नत में बहत्तर हूरों के मिलने का सच क्या है? এখন হেৰি ফিল্ম এখন আহি আছে হিন্দী ফিল্মৰ হলিউডত বাসত্তৰ হুৰৰ ওপৰত। আৰু এতিয়া মানে হেৰি চলি লাইভ ডিবেট চলি আছে নিউজ।
क्योंकि मैंने नहीं कुरान पढ़ी, टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे नहीं पता है, इसलिए मैं शुरुआत इसी सवाल के साथ करता हूं। शोएब भाई आपसे, ये बहत्तर हूरें, ये सब जानना चाहेंगे, मैं भी समझना चाहूंगा, होता है कुरान में है इसका जिक्र, होता है या नहीं होता, ये सच है या फ़ितूर? शुरुआत में आप बोलेंगे बहत्तर हूर सच या फ़ितूर। शोएब जमाई
देखिए, पहले चूंकि शुरुआत ये फिल्म से हुई है तो मैं इस पर दो बातें कहना चाहूँगा कि आज तक बहुत सारी फिल्में आतंकवाद को दर्शाती हुई, चूँकि गंभीर समस्या है आतंकवाद, उसको दर्शाते हुए बनी है, दुनिया भर में बनी है, बॉलीवुड, हॉलीवुड और तमाम फिल्म इंडस्ट्री में, लेकिन शायद ही कभी फिल्म के नाम को लेकर या पोस्टर को लेकर इतना विवाद हुआ हो, कभी नहीं हुआ। आतंकवाद को लेकर कितनी फिल्में बनती, लेकिन आज इस पोस्टर में जिसमें बुर्का पहनी हुई महिलाएं दिखाई जा रही हैं, आप इसके टीज़र को देखेंगे, जो बहत्तर हूरों का जिक्र है, ये इसलिए विवाद का विषय इस वक्त बना हुआ है कि इस्लामिक मान्यताओं के साथ छेड़छाड़ करना ये ऐसा है कि जैसे कल को कोई फिल्म मेकर मॉब लिंचिंग जैसी घटनाओं पे एक पिक्चर बनाए और वो उस फिल्म का नाम जय श्री राम रख दे, तो क्या हिंदू भावनाएं भड़केगी नहीं? सबकी भड़केगी कि भाई कोई अगर जय श्री राम का नारा लगा के किसी को मार दे रहा है तो क्या आप पिक्चर का नाम वो रख देंगे? किसी आराध्य की आप अपमान कर देंगे? नहीं, कोई बर्दाश्त नहीं करेगा। इसी तरह इसी तरह इसी तरह कोई फिल्म आपको दर्शाना है तो किसी के मान्यताओं का जो इस्लामिक स्क्रिप्चर का हिस्सा है उसको दर्शाना जरूरी नहीं, कुछ भी नाम हो सकते हैं।
बोलने दीजिए एक एक करके।
ये होमलैंड फिल्म का एक, एक टीजर है, उसी को इन्होंने चलाया है यहाँ पे। अब सवाल ये होता है कि हूरों का जिक्र है या नहीं? हाँ, इस्लामिक इस्लामिक स्क्रिप्चर में हूरों का जिक्र है।
अच्छा, एक मिनट शोएब, एक मिनट, एक एक हम क्योंकि हम क्योंकि सबके जहन में अगर कुछ सवाल आएंगे बीच में तो हम पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं भी आप ही की तरफ से हूं।
हाँ जी जी पूछिए। हाँ
पहला सवाल जो आपके ओपनिंग स्टेटमेंट से, आप उसके बाद आगे बोलिएगा, क्या हिंदुओं को बहत्तर हूरों का लालच देकर आतंकवाद के रास्ते में भेजा जा रहा है?
उसी पर है।
नहीं, तो फिर बच्ची को हिजाब ही पहनाएंगे, तिलक थोड़ी ना लगाएंगे।
अब मैं आपको बता रहा हूँ,
नंबर एक, क्या हिंदुओं को बहत्तर हूरों का लालच देकर जिहाद के रास्ते पर क्या भेजा जा रहा है? क्योंकि आपने बोला जो बच्ची को जो हिजाब पहनाया है इससे आपत्ति है आपको फिल्म के टीजर में। अब अब तिलक तो लगाएंगे नहीं, क्योंकि कोई हिंदू तो बहत्तर हूरों के लालच में जा नहीं रहा ना, कमर पर बेल्ट लगाकर उड़ने के लिए नहीं जा रहा ना, तो फिर हिजाब ही लगाया जाएगा, तिलक तो लगाया नहीं जाएगा।
मैं हाँ आपने बहुत अच्छा जी आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा, इसके लिए दो मिनट में मैं इसको समझा दूं कि देखिए, हमारा मानना है कि जो इस्लाम मज़हब में और जो स्क्रिप्चर, जो कुरान और हदीस में जो हूरों का वर्णन है, सेलेस्टियल बॉडी, हेवनली बॉडी, वही वर्णन जो सनातन जी वर्णन है, और वही वर्णन जी वर्णन है, बहत्तर नहीं लेकिन हूरों का वर्णन है कि हूर जो है वो मुझे नहीं पता, नंबरिंग का कोई मामला नहीं, लेकिन इस, इस इस्लामिक स्क्रिप्चर में अब आप सुनेंगे,
बताइए। अच्छा है, वर्णन है। चलिए, ये पे को पहली क्लैरिटी हुई, मुझे नहीं पता था वर्णन है, बहत्तर हूरों का वर्णन है। ठीक है, अच्छी बात। अच्छा, इकहत्तर का है, तिहत्तर का है, बहत्तर का है, नंबर नहीं है, नंबर है नहीं है, पता नहीं है। अरे भाई, मैं जान, आप जानकार है ना शोएब भाई, तो नंबर नहीं है, है नहीं आपको पता नहीं है, नंबर नहीं है, हूरों का जिक्र है, ये बहत्तर काल्पनिक है, बहत्तर का कोई लेना देना नहीं है, हदीस में भी नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, नहीं नंबर नहीं है, नंबर का कोई हाँ कोई लेना देना नहीं, हदीस में भी नहीं है,
अच्छा, हदीस और कुरान में बहत्तर नहीं है, हूरों का जिक्र है, बहत्तर नहीं है, नंबर नहीं है।
हूरों का जिक्र है, ठीक जी नहीं है।
ठीक है, ठीक है।
अब हमारा ये मानना है कि जो सनातन संस्कृति में जो जितने भी वैदिक स्क्रिप्चर्स हैं, महाभारत पुराण में, उसमें कई जगह जो अप्सराओं का जो वर्णन है, जो स्वर्ग में पाई जाती हैं, उसी को हूर भी कहा जाता है। जो हम जन्नत जिसको कहते हैं, जन्नत की हूरें यानी स्वर्ग की अप्सराएं। अब इसका मैं थोड़ा सा एक बता दूं, in heaven there is a beautiful lakes, golden complexion apsaras live there. Mahabharat one Purana खंड एक सौ अड़सठ भाग नंबर खंड छः से सात। He is received by heaven by thousand women of beautiful apsaras. Mahabharat भाग तेरह नवहत्तर सत्ताईस ये नंबर में। उसी तरह अथर्ववेद में भी, मत्स्य पुराण में भी, और प्रसार स्मृति में भी, और देवी भगवतम के खंड नंबर तीन पंद्रह दस में अप्सराओं का वर्णन जो है वो सुन लीजिए, नहीं नहीं इसलिए
अच्छा शोएब, ये अच्छी बात है भाई, ये ये इन्होंने जो तुलना करी है, एक काम करते हैं, एक सवाल पूछते हैं, हाँ या ना लेंगे सिर्फ।
सुन, ये जो यहाँ से वर्णन है बिल्कुल, इसलिए मैं चाहता हूं कि अगर कोई बहत्तर हुरों के ऊपर इस तरह से कोई कटाक्ष करके फिल्में बनाता है तो यानी सनातन संस्कृति की वो आप अप्सराओं का भी अपमान कर रहे हैं, तो सिर्फ मुझे नहीं ऐतराज जताना चाहिए।
एक काम करते हैं शोएब, हम क्योंकि बहुत आराम से बहस करेंगे बिना लड़े, अब आप शांत हो जाएंगे। शोएब एक मिनट, शोएब ऐसे नहीं है, शोएब, शोएब एक मिनट, शोएब एक मिनट, आप बोलते रहेंगे ऐसे नहीं होगा, एक एक करके सवाल जवाब होगा। आप सवाल से नहीं डरते ना, आप सवाल से नहीं डरते ना, सवाल है मेरा, आप सबकी तरफ से एक सवाल है मेरा, किसी हिंदू को कमर पर बेल्ट लगाकर उड़ाने का लालच अप्सराओं का दिया गया आज तक?
नहीं नहीं नहीं, मैं डरता नहीं हूँ। हम्म, सही सवाल,
कभी दिया गया? नहीं दिया गया ना।
अब सही सही बात
तो फिर ये तुलना ही आपकी हास्यास्पद नहीं, बहुत ही भद्दी और बकवास थी, नंबर एक। आप बोलने दीजिए ना, एक एक करके बोलेंगे ना शोएब, शोएब बोलने दीजिए ना, शोएब एक एक करके, मैंने आपके बीच में नहीं बोला ना शोएब, ऐसे नहीं, एक एक करके आराम से, एक एक करके।
नहीं, क्या बात करते हैं आप। मैंने बहुत शालीनता से कहा कि भाई सनातन संस्कृति में जो अप्सराओं का जिक्र है वो हीरो का, हाँ।
क्या किसी हिंदू को जिहाद के रास्ते पर या आतंकवाद या कमर पर बेल्ट लगाकर उड़ाने के लिए उसको लालच दिया गया कि तुम आतंकवादी बन जाओ, तुम्हें अप्सराएं मिल जाएंगी? हुआ है आज तक कभी? हुआ है? जोर से बोलिए भाई।
हम्म, उसी तरह,
शोएब अगर हुआ है तो उदाहरण दीजिए, नहीं हुआ है तो उदाहरण दीजिए, हुआ है तो उदाहरण दीजिए।
उसी तरह बताइए किसी इस्लामिक स्क्रिप्चर में ऐसा लिखा है कि तुम बम फट जाओगे तो बहत्तर हूरें मिल जाएगी? नहीं है ना, नहीं है ना, नहीं है।
हाँ मैं बताता हूं, मैं बताता हूं, मैं बताता हूं। अच्छा, अब आपने मेरे से सवाल पूछा है,
अरे आतंकवादी संस्था कुरान नहीं है, आज मजहूर अजर कोई कुरान और हदीस नहीं है।
अच्छा चलिए अब एक काम करते हैं,
आप इस्लामिक स्क्रिप्चर्स की बात, अरे सुन लीजिए, फिर आपका सवाल था, अभी आप बोलेंगे पूरा नहीं हुआ।
चलिए चलिए, अच्छा अच्छा, बोलिए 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 बोलिए, मैं सुबह ही आ रहा हूं थर्टी सेकंड में।
अगर कोई आतंकवादी।
ইয়াতে মই ভিডিঅ' সমাপ্ত কৰিলোঁ। তো গাইজ, ভিডিঅ'টো চাই কেনেকুৱা লাগিল?